आज हम लोग शुरू कर वारे हैं माइंट्राफ्ट की न्यू सर्वाइवल सीरीज और यह कोई ओफ्लाइन वर्ल नहीं है यह एक सम्पी है इसमें दीरे-दीरे लोग जॉइन होते जाएंगे तो आप प्लीस बहुत ज्यादा इंजॉय करिएगा मैंने अभी तक कुछ जादा नहीं किया बस बेसिक से एक दो बैट कलेक कर लिए और अपने लिए स्टोन के टूल्स बना लिए फिर मैंने पास मैसी थोड़ा बहुत स्टोन माइन करके अपने लिए एक फरनेस बना लिए और अपने पाजिता भी खानता सारक को करने के लिए डाल दिया फिर मैंने अपने घर के पास जब थोड़ा बहुत एक्सप्लोर गया तब में पता चला है कि यहाँ पे एक केव है फिर मैंने इस्टेट डिकिंग से बढ़िया कि एक केव में माइन करना होगा तो महाँ पे छोटी उटी बहुत सारी केव सी तो मैंने वहाँ पे खूप सारा आयरन माइन करना स्टार्ट कर दिया और कोल भी थोड़ा बहुत कोल मिलने के बाद मैं थोड़ा बहुत कोल माइन करके अपने लिए टोर्चे बना लिए और उन्हें अपने लेफ्ट हैंड में पगण लिया खूब सारा आइरन और कोल माइन करने के बाद मैं बापस आ गया आपको मेरी इंवेंटरी में दिख सकते हैंगे मुझे कितना सारा आइरन और कोल मिल आ है फिर मैंने अपने सारा आइरन और कोल एक और फरनेस बनागे स्मेंट होने डाल दिया फिर मैं थोड़ी देर के लिए आइरन स्मेंट होने का वेट करने डगा अच्छा आइरन स्मेंट होने गबाद मैंने अपनी दोनों फरनेस से आइरन ले लिया और अपने ले टूल्स और आर्मर बनाना शुरू कर दिया झाइर जब सुतचँ! प्लाद प्लाद झाल सारे टूल्स और आर्मर को बनाने के बाद मैं अपनी वॉटर बगीट को फिल करने चला गया क्योंकि हम लोग एक छोटा सा वीट फार्म मनाने वाले हैं फिर मैंने अपने घर के पास ये वीट फार्म को बनाना शुरू कर दिया वीट फार्म बनाने एक वाद मेरे पास थोड़े सीट्स बढ़े थे तो मैंने उन्हें प्लांट करना शुरू कर दिया वीट सीट्स प्लांट करने के वाद मैंने अपने फार्म के आस पास पूरे में टॉटेस को लगा दिया ये सब काम करने एक बाद मैं सीदे अवस्ट्रे डिगिंग करने वाला था और खोप सारे अपने पासांट डायमेंट्स को माइंड बनने वाला था वाइस गल्टू 12 पे पहुंचने के बाद मैंने वहाँ पे अपने लिए छोटास एक रूम बनाना शुरू कर दिया वहाँ पे हम लोग अपना सारा समान रखने वाले थे और दो चार फरनेस बिला आने वाले थे चोटा सारूम टाइब बनान एक वाद महां पे मैंने टॉर्चिस भी लगा दी क्यूंकि वहां पे अगर मॉप स्पॉन लगे तो दिक्कत हो जाएगी मैं नीचे अपने केव में आईरन माइन खरी रहा था तब ही एकदम से मुझे अपने पहले डायमेंड्स मिल गए यह हमाई सीरीज के पहरे डायमेंड्स देख और देखते हैं कितने डायमेंड्स है हम लोग को कहीं नहीं तो तीन से चार डायमेंड्स मिले ही दे अपने पत्सक्ता है जब शहीं अपने कितने बड़ में देखते हैं तो अपने भाइग एक करने पत्सक्ता है यह थिस देखते हैं कि अपनी माइन हो चुकी है पूरी कंपलेट और आप लोग को देखना चाहते हैं कि कितिमार मिला है तो यह देखिए हम लोग को कितना सा और अच्छा सा अरण में जाए और यह देख कितने सारे डाइमंड डायमंड मिल गए के शबका अच्छी इस वाली वीडियो में इतना ही अगले सिरीज में यहें लोगों को अपनी झाल झाल झाल